छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए छत्तीसगढ़ में जो है आरक्षण मामले में बहुत ही अच्छी अपडेट जानकारी निकल के आ रहा है। आप सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में आरक्षण की पुरानी व्यवस्था का आदेश जारी हो चुका है। हाई कोर्ट ने अपनी सभी भर्तियों में सोलह बीस चौदह फार्मूला लागू करने को कहा। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में जो है आरक्षण मामले में इस वक्त की सबसे बेहद इंपॉर्टेंट जानकारी अपडेट्स निकल कर आ रहा है। इससे क्या होगा, अब छत्तीसगढ़ में सभी भर्ती परीक्षा पचास प्रतिशत आरक्षण से ही होगा। हाई कोर्ट का जो है आदेश जो है जारी हो चुका है। जी हाँ, एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में नए नए आरक्षण मामले में नई नई अपडेट्स, नई नई भर्ती निकल कर आ रहे हैं और इसी बीच अब ये फाइनली हो चुका है और ऑफिशियली तौर पर अनाउंसमेंट भी हो चुका है, आदेश जारी हो चुका है। सोलह बीस चौदह का फार्मूला यानी कि पचास परसेंट आरक्षण का फार्मूला जो है फिर से लागू हो गया है और छत्तीसगढ़ में छिहत्तर प्रतिशत आरक्षण किसी भी तरह से लागू नहीं हो पाएगा और अभी तक जो है हस्ताक्षर भी नहीं किया गया और राज्यपाल महामहिम अनुसुईया उइके के द्वारा और न ही इसे नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया। आप, आपको बताना चाहता हूँ कि पचास परसेंट से ज़्यादा आरक्षण यदि आप करते हैं तो छिहत्तर प्रतिशत आरक्षण के लिए लागू होने के लिए और कंटिन्यू होने के लिए नौवीं अनुसूची में शामिल होना बेहद ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अभी तक ये किसी भी तरह से नौवीं अनुसूची में शामिल नहीं हो पाया। तो अब इससे क्या होगा, छत्तीसगढ़ में आरक्षण की पुरानी व्यवस्था का आदेश जो है आ चुका है। हाई कोर्ट ने अपनी सभी भर्तियों में सोलह बीस चौदह फार्मूला लागू करने को कहा और इसके साथ ही अब जितने भी अन्य भर्ती होंगे उन सभी में जो है सोलह बीस चौदह पचास प्रतिशत आरक्षण के हिसाब से होगा सिलेक्शन। सोलह बीस चौदह यानी कि एससी को सोलह परसेंट आरक्षण मिलेगा, एससी अनुसूचित जाति को, ओबीसी यानी कि सॉरी ओबीसी को चौदह प्रतिशत मिलेगा। वहीं एसटी के बात करें तो एसटी आदिवासी जो अन्य आदिवासी अनुसूचित जनजाति के जो लोग होते हैं एसटी, उनको जो है बीस परसेंट आरक्षण का लाभ मिलेगा। यानी टोटल जो है छत्तीसगढ़ में पचास परसेंट आरक्षण के अनुसार ही सिलेक्शन जो है होने वाला है। और आप लोगों ने देखा ही होगा कि छत्तीसगढ़ सरकार ने जो है अंठावन परसेंट आरक्षण किया वर्ष 2012 के बाद, उसके बाद छिहत्तर प्रतिशत आरक्षण किया, बहत्तर प्रतिशत आरक्षण हुआ, जिसे बिलासपुर हाई कोर्ट के द्वारा 19 सितंबर को सीधे सीधा अंठावन परसेंट आरक्षण को रद्द कर दिया गया था और उन्होंने कहा कि सिर्फ छत्तीसगढ़ में 50 परसेंट आरक्षण ही होगा और उन्होंने सीधे सीधा खारिज कर दिया अंठावन परसेंट आरक्षण को। तो इसी बीच आप सभी स्टूडेंट के लिए एक और महत्वपूर्ण जो है जानकारी अपडेट्स निकल कर आ रहा है और छत्तीसगढ़ में अब सोलह बीस चौदह का ही फार्मूला जो है अब सभी भर्ती परीक्षा में होगा। सिर्फ हाई कोर्ट वाले भर्ती परीक्षा में नहीं, बाकी जितने भी भर्ती परीक्षा होंगे उन सभी में सिर्फ सोलह बीस चौदह का फार्मूला ही लागू होने वाला है। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई भर्ती, नई नई अपडेट्स, नई नई जानकारी आप सभी स्टूडेंट को जो है देखने को मिल रहा है। तो जितना हो सके आपको तैयारी करना है, जितना ज़्यादा हो सके स्टडी करना है, प्रिपरेशन करना है, देन आपको इसके एक अच्छे एक बेहतर रिजल्ट जो है मिल पाएगा और आपका सिलेक्शन जो है होने वाला है। देखिए अभी हाई कोर्ट ने 144 पदों के लिए जो है भर्ती निकाला था और इन सभी भर्ती परीक्षाओं में सिर्फ 50% आरक्षण के अनुसार से कैटेगरी वाइज पोस्ट निकाला गया था कि एससी के लिए कितना पोस्ट है, एसटी के लिए कितना पोस्ट है, ओबीसी के लिए कितना है, जनरल के लिए जो है कितना कितना पोस्ट है। तो एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में आरक्षण मामले में नई नई अपडेट्स, नई नई जानकारी आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आ रहे हैं। तो जितना हो सके आपको एग्जाम्स की स्टडी करना है, प्रिपरेशन करना है, देन आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तैयारी आपको करना है, मेहनत आपको करना है। अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं, अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं, आपको इसका एक अच्छा, एक बेहतर रिजल्ट जो है देखने को मिल जाएगा, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। अब बिल्कुल भी आप सभी स्टूडेंट को अब चिंता करने के, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब छत्तीसगढ़ में सिर्फ 50% आरक्षण के अनुसार ही आप लोगों का सिलेक्शन जो है होगा और एक के बाद एक जो है नई नई भर्ती, नई नई वैकेंसीज, नए नए अपॉर्चुनिटीज़ आप सभी स्टूडेंट के लिए निकाले जाएंगे। देखिए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, बस आप लोग मेहनत ही नहीं करते, तैयारी नहीं करते। और इसके साथ ही आपको बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में C G P S C peon भर्ती परीक्षा का रिजल्ट अभी आने वाला है। छत्तीसगढ़ में C G P S C peon भर्ती परीक्षा इक्यानवे पदों पर आप लोगों के लिए भर्ती जो है निकल कर आया है। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ में नई नई भर्ती, नई नई अपॉर्चुनिटीज़, नई नई जानकारी देखने को मिल रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको तैयारी करना है, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना है। अगर आप अच्छे से अगर तैयारी करेंगे, अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे, अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो आप लोगों को इसका एक अच्छा, एक बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। देन आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्ती जो है होने वाला है। तो मैं आप लोगों को यही बोलना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत कीजिए, हार्ड वर्क कीजिए। हमें मेहनत करने से, तैयारी करने से बिल्कुल नहीं रुकना है। एक के बाद एक जो आप लोगों के लिए भर्ती जो है आते जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी कर सकते हैं, एग्जाम्स की स्टडी कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो आप लोगों को यही बोलना चाहता हूँ, मेहनत आपको करना है, तैयारी आपको करना है, बस मेहनत कीजिए, तैयारी कीजिए और पढ़ाई पर जो है फुल एफर्ट लगाइए, कंटिन्यू एग्जाम्स की तैयारी कीजिए, तभी आप लोगों को इसका एक अच्छा, एक बेहतर रिजल्ट जो है मिल पाएगा, देन आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। तो प्लीज़ अगर वीडियो आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए एंड वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली में, दोस्तों में शेयर कीजिए। सो इसी तरह से आप सभी स्टूडेंट के लिए एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में नई नई भर्ती, नई नई वैकेंसीज, नए नए अपॉर्चुनिटीज़, नई नई गवर्नमेंट जॉब आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है एक के बाद एक निकल कर आते जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशन करेंगे, उतना ही आप लोगों के लिए एक अच्छा बेहतर रिजल्ट जो है होने वाला है और आप लोगों का सिलेक्शन भी देखने को मिल पाएगा। तो अगर आप मेहनत करेंगे, तैयारी करेंगे, तभी आपको एक अच्छा बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। और छत्तीसगढ़ में सिर्फ 50% आरक्षण के अनुसार, छत्तीसगढ़ में पुराने आरक्षण व्यवस्था के अनुसार ही आपका जो है सिलेक्शन होने वाला है।
तो तैयारी आपको अच्छे से करना है और भरोसा रखना है अपने आप के ऊपर। और इसके साथ ही छत्तीसगढ़ में जो है 975 पदों पर जो है एसआई सब इंस्पेक्टर, सूबेदार, प्लाटून कमांडर, उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा का एग्जाम जो है के लिए आ चुका है नोटिफिकेशन। 29 जनवरी को आप लोगों का एग्जाम्स होने वाला है। जी हाँ, 29 जनवरी को आपको एग्जाम्स होने वाला है। तो एग्ज़ाम्स के लिए बिल्कुल भी आप एग्ज़ाम्स के लिए आप लोगों के पास बिल्कुल भी कम टाइम है, बहुत ही कम लिमिटेड समय है। तो इस कम टाइम में आप जो है किस तरीके से एग्ज़ाम्स की तैयारी करेंगे, किस तरीके से प्रिपरेशन करेंगे, ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके ऊपर ही निर्भर करता है। अगर आप अच्छे से तैयारी करेंगे, अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो आप लोगों को इसका एक अच्छा एक बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। अगर आप अच्छे से तैयारी नहीं करेंगे, मेहनत नहीं करेंगे तो आप लोगों को सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में वैकेंसीज़ का कमी नहीं है, वैकेंसीज़ तो आएंगे जाएंगे, भर्तियाँ होंगे, लेकिन आप लोगों को अगर तैयारी अच्छे से रहेगा, प्रिपरेशन अच्छे से रहेगा तो आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अगर प्रिपरेशन आपका अच्छे से नहीं रहेगा तो आपका सिलेक्शन इसमें नहीं हो पाएगा। तो आपको यही चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, आपको तैयारी अच्छे से करना है, मेहनत करना है। तो प्लीज़ अगर वीडियोस आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में टीचर्स के बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर भी नोटिफिकेशन आने वाला है, तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्ती वैकेंसीज तो होने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हार्डवर्क कीजिए। जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करेंगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, जितना ज़्यादा आप काम करेंगे, उतना ही आप लोगों को एक अच्छा बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। देन आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा, क्योंकि कामयाबी, सक्सेस, सफलता, खुशियाँ, प्रसिद्धि उन्हीं को मिलेगा जो मेहनत करेंगे, जो उसके हकदार होंगे। तो यदि आप भी मेहनत करने को तैयार हैं तो आपको भी एक बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण के अनुसार ही सिलेक्शन देखने को मिल पाएगा। तो इसी तरह से आप लोगों के लिए भर्ती जो है होने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। ख्याल रखिए, एग्जाम्स की तैयारी कीजिए, आज नहीं तो कल आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। धन्यवाद।